लाइव नियूज खबर तो पक्की है कि जिन लोगों ने N.I.O.S किसे डिग्री ली है या मतलब उसे कहने का मतलब कि डियलेट के डिग्री ली है वो अपना सर्टिफिकेट जो है अपरोड करेंगे तो निश्चे तुरूप से सेकेंड फेच के बहाली को लेकर जो डियलेट के डिग्री की मानिता है सबको पता है कि whilst चीज़े अगर ब Gloria. कूरू चीज़े को लेकर उसके मन में जो सवाल है क्योंकि सब्षम हुक्षम कोई संगठन नहकोई मन्च आधि कोई भी उसके बातों का भिलना नहीं कर सकता है सरकार के प्रात्मिकता है कि जो BPSC द्वारा जो सिक्षक को बहाली हो रही है उसमें DLate के डिग्री क्या किन के पास DLate के डिग्री N.I.O.S. से है 18 महीने का है या किनी के पास जो है वो दो साल का है यानि 24 महीने का है तो काफी चीज़ों को लेकर जो चीज़ी पापो किस्तिती में है जो सवाल है उस सवाल के जबाब में आपको यही है कि अपने जाकर अपरोड करना है अब यह है कि सेकेंड फेज के बहाली से वो बहार हो जाएंगे या नहीं होंगे है पर्थम फेज की बहाली में वो सेफ है या नहीं है इन सम बातों का सबकेंगे क्योंकि सबकों पता है कि पर्थम फेज की बहाली में डेलेट के जो डिगडी है उसको मानता थी क्योंकि अभी कुछ दिन पहले ही नोटिस आया है तो मुझे लगता है कि सिकेंड फेच की बहाली से उनको कहीं ने कहीं बहार कर दिया जाएगा प्रन्तु सरकार के तरफ से भी अगर कुछ अपडेट है सरकार के तरफ से कोई संभावना अगर बनती है तो निश्चितुप से बिहार सरकार को इस मामले में पहल करनी चाहिए औ इनोंने कोर्स कराया है लगवग जो अठारा महने का कोर्स है और एक कह दिया जाए कि आपके डिग्री वैलिट नहीं है तो आप समझ सकते हैं कि सुप्रीम कोट ने एक और फैसला किया था बिएट मामले में 11 अगस्त को फैसला आया था कि बिएट की डिग्री है वन टू फ जो महत्कुन बिंदू है उस बिंदू को लेकर आपकों चर्चा करा दे बता दे कि अभी जो सप्लिमेंटेजल्ट को लेकर काफी वापव के सिती है और हम मुझे लगता है कि हमारी बाच्ची चली है कुछ लोगों से बाच्ची तो जो विभाग में है बिपीएसी में है सि बहुत जो है वो सीटों को लेकर रिजल्ट निकाला जा सकता है अनि कहने का मतलब कि सिकेंड सप्लिमेंटेजल्ट जो है उसकी तैयारी चल रही है अब आपको बता दे कि 19 दिसंबर के दीन जो तैह हुआ है आंदोलन उस आंदोलन को लेकर जो काफी पाहपों की सिती में छ संबर के दिन भारी से भारी संख्या में आप गांधी मूर्ती गांधी मैदान के पास जमा हुए यह आपकी लड़ाई है अगर आप लरना नहीं चाहते हैं आप साथ नहीं देना चाहते हैं तो इस तरह की चीज़े बिलकुल नहीं होंगी और कि अभी परसो एक नोटीस आय है कि बिपीआची गेट के पास जैसा कि आपको पता है कि SDM पटना सदर के SDM उनके तरफ से नोटीस आया है कि पस कानून को नहीं मानने वाले लोग उहां जमावडा लगा सकते हैं ऐसी संभावना है तो मैं BPSC सचीब से जिन्होंने चिठी लिखा है बिहार सरकार को पटना परसासन को तो उसको हम उनकों से पूछना चाहते हैं कि आपने जो कनून के धज्य उड़ाई आपके द्वारा आपके BPSC द्वारा आपने कहा कि जब हम रिजल्ट निकालेंगे तो फिर जब आपने डॉक्यमेंट का विरिफिकेशन किया ही नहीं और आपने मेरिट लिस्ट निकाल दिया तो सीटेट फेल स्टीट के डिगरी नहीं है कई फरजी परवान पतर के अधार पर जो हजारों लोग का निउक्ति हुआ और के नाम पर जो सीटों का अगवाल में लुआ जो गोटाला हुआ 4700 रिजल्ट का है कर और माध्र 2700 रिजल्ट दिया गया तो सीधी सीधी बात है और अभी भी लगवक तेश चोवी सजार पद खाली है और काफी चीजे हैं जिसको लेकर आपके मन में सवाल है च्छातरों व क्या वह एभी पीशी गेट के पास तो उन से पूछना चाहते हैं कि आगर किसी सिच्चा के वहरतियों के साथ कोई समस्या हुजाए कोई समस्या है तो अपनी मांगों को लेकर क्या भी पीशी के पास नहीं जा सकती कि आपनी मांग बुलंद नहीं कर सकते अर धार 144 आ लगा हो सकता है और आप धारा चावालिस की बात है तो कानून के उलंगन के अगर बात कोई चात्र वेर्थी करेंगे तो निश्ची तुरूप से आप उटपकरवाई करेंगे लिए इतना जरूर है कि आप लोगों की आवाज को दवाना चाहते हैं आज जो कता ही संभव नहीं है ल अपने बातों को हम बुलान करेंगे साथी हो जाहिंद धन्यवाद